नमस्कार दोस्तों, हमारे यूटूब चैनल में आप लोग का फिर से स्वागत है एक नई जानकारी के साथ दोस्तों आज की इस वीडियो में जो आप पोधा देख रहे हैं न जो डंठल देख रहे हैं या आपने पोधा देखा भी होगा और जानते भी होगे लेकिन दोस्तों इसके औसदी गुनों से आप परिचित नहीं होगे तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इस पोधी के फायदे के बारे में इसमें बहुत सारे औसदी गुन विद्वान होते हैं दोस्तों आपने ये अक्सर देखा होगा खेत, खलियान या खेत के मेरों पे ये ज़्यादा तर लगाया जाता है और खास करके बहुत सारे लोग इसको गार्डन में भी लगाते हैं क्योंकि इसकी अजीव टाइप सी बनावट होती है और इसमें भूड़े पेड में काटे ही काटे होते हैं जी हाँ दोस्तों आप इसको कहीं से भी तोरेंगे इसमें भरपूर मात्रा में दूध निकलता है दोस्तों ऐसे तो इस पोधे का नाम है थूहर थूहर के नाम से जाना जाता है यह एक कैक्टेस जो नाखफनी होते है उसी परजाती का यह एक पोधा है अब देख लिजिए और यह इसे थूहर के नाम से कहा जाना जाता है और इसे आयरुवेद में इसे सेहूर के नाम से जाना जाता है तो दोस्तों इसके आज हम इसी के बारे में इसके सधी गुनों के बारे में विसेश रूप से चर्चा करेंगे कौन-कौन से बिमारी में परयोग किया जाता है और किस मातरा में करना चाहिए और कैसे करना चाहिए तो दोस्तों सबसे पहली बात है कि आप इसको अच्छी तरह से पाचा नहीं गए हैं इसमें पत्ते भी लगे होते हैं अभी पत्ते इसमें आपको दिखाएंगे पत्ते भी लगे होते हैं काटे भी लोते हैं और दोस्तों सबसे ज़्यादा इसका परियोग जो होता है इसके दूद का पड़ियोग होता है, तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, और दोस्तों वीडियो को इसको skip ना करिएगा, पूरा वीडियो जरूर देखिएगा, अगर अच्छा लगे तो दोस्तों लाइक भी कर दीजियेगा, तो चलिए दोस्तों इसके जान लेते हैं, ऐसे खास करके चर्म रोग अगर किसी को चर्म रोग हो गया है जिसे दाद, खाज, घुजली, एकजीमा, सोराइस या फोरे फुनसी तो उसको दूर करने के लिए सेहुर बहुत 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 बहु हो रहा है और समय समय से पहले अगर किसी के बाल सफेद हो गया है दाद जहरने की समस्या है तो दोस्तों ऐसे के लिए यह बहुत बहतरी नौसदी है सफेद बाल को काले करने के लिए बाल को जहरने से रोकने के लिए दोस्तों जैसे मैंने बताया कि चर्म रोक के लिए या इस निकलता है, तो क्या करें, आप कम सकं 100 गराम से 50 गराम इसका दूद निकालें, और इसके बाद क्या करें, उसमें अतनी ही मात्रा में सरसो का तेल मिला दें और इसके धीमी आँच में पकाएं, तब तक दोस्तों आपको पकाना है जब इसका थूहर का दूद का जो होता है न या फोड़े फुंसी, किसी पड़करगा का इंफेक्शन हो, आप वहाँ पे एक लेप लगाईए, सुबह साम इस तरह से लगाईए दोस्तों, आपको इसके लेके सारी जो समस्या है ना, वो जर से खत्म हो जाता है, थोहर का दूद और सरसों का तेल, धीमी आज में पका करके और उसको बाद ठंडा करके आपको इसको प्रियोग करना है, और दोस्तों इसी तरह आप अगर घाओ हो गया है ना, जैसे पुराना घाओ हो या नया घाओ, तो घाओ को भरने के लिए, घाओ को सही करने के लिए, सुजन मिटाने के लिए, दर्द को सही करने के लिए, उस फाइदय के बाद हम कर लेते हैं अगर पेट में कीरे हो जाएं खास करके बच्चे को बहुत ज़्यादा पेट में कीरे होने का चांस रहता है तो दूस्तquest में अगर कीरे हो जाएं इसके लिए बहुत ही अच्छा है इसका थुवर का दूद निकाल ले इक क быстр के नावी एक चमच्छ और इसके बाद उसके क्या क्या है हीम मिला है twin मिला कर दोनों सो अच्छी तर से पेस्ट बना कर जहां अगर पेस्ट जो नाभी एंगे चारो साइड उस तेल को वैं पेस्ट जो बनायए है भी बहुत बैतरी नहीं है, चमतकारी है, तो यह पेट के कीरे ही नहीं मारते हैं, जैसे पेट में गैस बनने की समस्या हो, कबजी की समस्या हो, या फिर जलोधर की समस्या हो, किसी भी परकार का कोई भी समस्या हो, पेट से रिलेटेड, उसको सही करने के लिए, यान उसका बह बहुत अच्छा है दोस्तों अगले फायदे के बाद करें जैसे कि बाल जहरने की समस्या हो और समय सफेद होने की समस्या हो दोस्तों इसके बहुत सारे कारण होते हैं जैसे कि पॉलिशन के वज़े से सही खान पान के वज़े से नहीं होने के वज़े से बहुत सारे इसी प्र और समय सफेद हो रहे हैं तो उसको रोक काली कर सकते हैं तो इसको करना किसे है इसके लिए भी बहुत सधारन सा इसका प्रयूग है आप क्या करें थूहर का दूद लेया है और सरसों का तेल जैसे मैंने पहले बताया था ना उसी तरह आप इसको धीमी आज में से पका करके के हाथों से मालिस करें इस तरह से आप continue 10 से 15 दिन करेंगे आपको फायदा दिखने लगेगा दोस्तो बाल उगाने के लिए बाल को जरते विरोकने के लिए और समय सफेद होने के लिए या बालों से लिए कोई भी समस्या हो उसको दूर करने के लिए या नुस्का बहुत बहतरीन है दोस्तों अगले फायदे के बारे में अगर बात करें जैसे किसी की दातों से खून आने की समस्या होता है दांतों में मुझसे से बदबू आता है दांत सरने लगते हैं कीरे पर जाते हैं या गलत खान पान के बज़े से कभी गुटका बीरी पान सिक्रेट खाखा करके अपने लोग दांत को सरा लेते हैं तो दोस्तों ऐसे टाइम में आपका क्या कर सकते हैं थूहर का भी आप परयोग कर सकते हैं उसके लिए आपको क्या करना होगा इसके जर को ले आए और छोटे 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 टुक्रे करके इसको सुखा ले और इसके बाद सुखा करके दोस्तों उसको रख ले और इसको क्या करें छोटा सा टुक्रा मुह में ले औ और उसको चवाते रहें दोस्तों उसका जो रस होता है उसको अंदर नहीं लेना है उस चवा चवा करके जैसे आप उसको जैसे चीवगम चवाते हैं उस तरह से चवाना है और उसको जो लार बनता है उसको फेक देना है इस तरह से अगर आप करते हैं सुबह सुबह या रात म काम करता है बस दोस्तों ध्यान रखिए गया किसका जो लारवा है ना वह अंदर ना जाए उसको बाहर फेकना है करता हूँ आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी तो दोस्तों एक लाइक जरू कर देना एक लाइक करने से मेरा मोनोवल बरता है जिसके बज़र से आपके लिए इसे ही वीडियो हम लाते रते हैं अपने यूटूब के मांद्य हम से चलिए दोस तो आप लोग स्वस्त्र हैं मस्त्र हैं जै हिन जै भारत